So hello everyone guys, Har Har Mahadev, Radhe Radhe. कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप सभी लोग अच्छे होकर अपनी लाइफ में भी आगे बढ़ रहे होगे। सो गाइस, आज मैं आपके लिए रीडिंग लेके आ गई हूँ। आपका near future कैसा रहेगा, ओके मीन्स आपका आने वाला समय, आपकी love, marriage, career, money, कोई भी फील्ड के रिगार्डिंग हो आपका क्वेश्चन कैसा रहेगा आपका आने वाला समय, ओके आपका आने वाला मतलब near future आपका, ओके सो यस, यहाँ पे guys women holding a coin card है फर्स्ट पाइल। और अगर आपकी डेट ऑफ बर्थ गाइस, आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ चूज करनी है, ओके सो अगर आपकी डेट ऑफ बर्थ इनमें से आती है तो आप फर्स्ट पाइल पिक कर लीजिए। सेकेंड पाइल है गाइस यहाँ पे टेम्पल पाथ कार्ड, और अगर आपको ये कार्ड अट्रैक्ट कर रहा है तो ये पाइल पिक करिए, या फिर आप अपनी डेट ऑफ बर्थ पिक कर लीजिए, ओके सो अगर आपकी जन्म तारीख इनमें से है तो आपके लिए सेकेंड पाइल है। सो, दोनों ही पाइल्स आपके सामने है, चूज़ कर लीजिए गाइज, ओके अपने ऑप्शन। एंड यस, डिस्क्रिप्शन में टाइम स्टैम्प्स चूज देख लेना, ओके सो यस गाइज, अगर आप न्यू हो चैनल पे तो रीडिंग स्टार्ट करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा के ऑल पे सेट कर दो एंड लाइक कर दो इस रीडिंग को। पर्सनल रीडिंग के लिए आप मुझे इंस्टाग्राम पे डीएम कर सकते हो, इंस्टाग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, टाइम स्टैम्प्स के जस्ट ऊपर, या फिर आप लोग ऊपर अबाउट सेक्शन से भी देख सकते हो, ओके स्टार्ट कर लेते हैं गाइस आपकी रीडिंग को फर्स्ट पाइल से। सो फर्स्ट पाइल, जिन्होंने भी women holding a coin card को पिक किया है या फिर आपकी डेट ऑफ बर्थ इनमें से आती है, मीन्स two eleven, five fifteen, nine, three, seventeen, seven, twenty one, thirteen, nineteen, twenty five, twenty three, twenty seven और ट्वेंटी नाइन, तो आपके लिए फर्स्ट पाइल थी, ओके। और या फिर गाइस आपने women holding a coin card को पिक किया है तो आपके लिए फर्स्ट पाइल थी। सो यस गाइस, आपके लिए क्या एनर्जीज आ रही हैं, आपका near future कैसा रहने वाला है, ओके आपका आने वाला समय कैसा रहेगा आपके लिए। सबसे पहले जो जो मेन एनर्जीज बनकर आई हैं यहाँ पे वो है guys women holding a coin card. तो ये शो कर रहा है सबसे पहले तो कि आपकी ज़िंदगी में फाइनेंशियल इश्यूज अगर आप फेस आउट कर रहे थे बहुत टाइम से, वो यहाँ पे सॉर्ट आउट होते हुए दिख रहे हैं। मीन्स आपको अब फाइनेंशियल इश्यूज फेस नहीं करने पड़ेंगे। और यहाँ पे जो भी लोग लोग मतलब बिज़नेस कर रहे हैं, बिज़नेस Career में हैं, उनका बिज़नेस ग्रो करने वाला है, ग्रोथ यहाँ पे मुझे दिख रही है, ओके। यहाँ पे money अबंडेंस आपकी तरफ आप लोग अट्रैक्ट करो, पैसा आपकी लाइफ में आता हुआ दिख रहा है, ओके। मेन एनर्जीज के थ्रू यही पता चल रहा है। एंड ऑल्सो जो भी लोग इंट्यूटिव है गाइस, आपकी इंट्यूशन और भी ज़्यादा हाई होने वाली है। आपके पास ब्लैक कैट है तो ऑफ कोर्स बहुत अच्छी बात है, बट हाँ उसके साथ आप बहुत अच्छा रिलेशनशिप फील करने वाले हो आने वाले समय में। एंड सेकेंड चीज़, जो भी लोगों के पास कोई भी फर बेबी नहीं है तो वो अडॉप्ट करने वाले हैं, ठीक है। मुझे ये भी दिख रहा है ब्लैक कलर का ही आप लेने वाले हो। और यहाँ पे मुझे, मैंने आइज़ क्लोज की तो मुझे गणेश जी दिख रहे हैं, तो गणेश चतुर्थी अभी निकली है आई थिंक, है ना। सो यस, गणेश जी का अब विसर्जन वगैरह हो चुका है, है ना, पूजन हो चुका है, सबने किया है। तो ऑफ कोर्स जिन जिन्होंने जिनके भी घर पे हुआ है ये, तो उनको उनकी तरफ से ब्लेसिंग्स भेजी जा रही हैं, ठीक है। और ये मैसेज है उनकी तरफ से कि यस वो बहुत हैप्पी हैं आपसे, ठीक है। एंड यस, यहाँ पे गाइस सबसे पहले तो मुझे ये दिख रहा है आपके near future में उनकी तरफ से ब्लेसिंग्स भी आने वाली हैं आपके लिए, ओके। और गाइज यहाँ पे ऐसा भी दिख रहा है जिनका भी बिजनेस है उसमें क्लाइंट्स इंक्रीज होते हुए दिख रहे हैं, ठीक है। आपकी तरफ कोई अर्थ साइन के पर्सन या गर्ल आते हुए दिख रही है मुझे, अर्थ साइन की लेडी, ओके। यहाँ पे वो एनर्जीज दिख रही है मुझे। 42 नंबर आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है या फिर 6 नंबर आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है, ओके। सो कैसा रहेगा आपका near future, आपका आने वाला समय कैसा रहने वाला है, क्या आप लोग एक्सपेक्ट कर सकते हो, ओके। सो गाइस बहुत सारे कार्ड्स आना चाहते हैं आपके लिए। यहाँ पे आपके लिए नाइट ऑफ सॉर्ड्स है, पेज ऑफ सॉर्ड्स है, सी दिस ग्रेट, बहुत अच्छी एनर्जीज आई हैं। नाइट और पेज दोनों ही आए हैं आपके लिए। Wow, four of wands card है यहाँ पे, अमेजिंग। पेज ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जीज हैं यहाँ पे। यहाँ पे आपके लिए किंग ऑफ स्वॉर्ड्स भी है। और लास्ट कार्ड क्या है आपके लिए, लास्ट एनर्जीज क्या आना चाहते हैं, क्या होने वाला है आपके near future में? ओ my god, wow. So queen of pent swords है यहाँ पे, पेंटिकल्स बोलने वाली थी तो I think queen of pentacles की भी एनर्जीज यहाँ पे आ रही हैं, बट हाँ क्वीन ऑफ स्वॉर्ड्स की एनर्जीज यहाँ पे ज़्यादा इंपॉर्टेंट दिख रही हैं। बॉटम ऑफ डेक यहाँ पे नाइन ऑफ स्वॉर्ड्स है, ओके। मिडिल एनर्जीज इस टाइम पे है जजमेंट कार्ड, ओके। सो अंदर से आप जजमेंट चाहते हो यूनिवर्स की तरफ से, जल्द से जल्द आपको जजमेंट चाहिए इस टाइम पे, ठीक है। और शायद आप अकेला फील कर रहे हो, चाहे रिलेशनशिप में हो तो आप फैमिली वालों को मना रहे हो, मान नहीं रहे हैं, ऐसा कुछ यहाँ पे सीन दिख रहा है मुझे। और नाइन ऑफ स्वॉर्ड्स शो कर रहा है, यहाँ पे फुल मून भी होके गया है गाइस, तो वो उसकी भी एनर्जीज हो सकती हैं। नाइन ऑफ स्वॉर्ड्स, ओके, ये शो कर रहा है कहीं ना कहीं आपकी लाइफ में आप इस टाइम रातों की आपकी नींद उड़ी हुई है, कोई हेल्थ इशू हो सकता है या फिर कोई और भी इशू, रिलेशनशिप इश्यूज है, लव लाइफ है ना, या फिर मैरिड लाइफ इशू है, जो भी लोग मैरिड हैं यहाँ पे। सो आने वाले समय में आपको कहा जा रहा है ये सब चीज़ें तो ख़त्म हो रही हैं बिकॉज आपको जजमेंट मिल रही है, ओके। आपकी रातों की नींद उड़ी हुई थी तो अब आपको बहुत अच्छे से नींद आना स्टार्ट हो जाएगी in the near future, okay, या स्टार्ट हो चुकी होगी आपको, ओके।
यहाँ पे मैं आपको एक बात बताऊँ, पेज ऑफ स्वॉर्ड्स है यहाँ पे, नाइट ऑफ स्वॉर्ड्स है और यहाँ पे किंग ऑफ स्वॉर्ड्स है। सो ये ग्रोथ को शो कर रहा है। ओके, पेज, नाइट और किंग, ये तीनों ही कार्ड्स आए हैं आपके लिए। मैं आपको सबसे पहले पेज ही आया था, ठीक है, बट हाँ रखने में मैंने पेज को सेकंड जगह पे रख दिया है बिकॉज, uh, यहाँ पे सबसे पहले एक कार्ड नीचे गिरा और सेकंड कार्ड मैंने जो निकाला वो नाइट ऑफ स्वॉर्ड्स था। तो पेज के बाद नाइट आया, नाइट के बाद किंग आया, तो इसकी ये एनर्जी शो हो रही है मुझे कि यस आपकी लाइफ में ग्रोथ आप लोग एक्सपेक्ट कर सकते हो, आपकी लाइफ में ग्रोथ आते हुए दिख रहे हैं, आप ग्रो कर रहे हो इंटरनली भी, एक्सटर्नली भी, ओके, फाइनेंशियली वे में भी, और यस आपकी स्पिरिचुअलिटी वाली वे में भी। ओके, एंड यहाँ पे मुझे ऐसा भी दिख रहा है बहुत तेजी आते हुए दिख रहे हैं आपकी ज़िंदगी में। ओके, बहुत फास्ट एनर्जीज आपकी लाइफ में आने वाली हैं आने वाले समय में। सो गाइस यहाँ पे ऑल्सो मुझे ऐसा भी दिख रहा है आपकी तरफ बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ आते हुए दिख रही हैं near future में। बहुत सारी चीज़ें आप मतलब फाइनेंसेस के रिलेटेड, ओके, पैसे के रिलेटेड यहाँ पे अपॉर्चुनिटीज़ मुझे दिख रही हैं near future में। एंड मैं यहाँ पे सबसे बड़ी आपकी लाइफ में जो हैप्पीनेस आप लोग एक्सपेक्ट कर सकते हो या कर रहे हो बहुत टाइम से, वो ये है आप शादी चाहते हो अपनी, आप अपने डिस्टेंट पार्टनर को मिलना चाहते हो, आप अपने फ्यूचर स्पाउस, फियांसे, जो भी आप बोलना चाहते हो, आप उनको मिलने वाले हो, आप मिलना चाहते हो और यस वो आपके near future में होने वाला है। ओके, और यस ये पर्सन आपके जैसे ही हैं। आप अगर बहुत स्ट्रिक्ट हो, रिजिड हो, या फिर लाइक होता है ना बहुत ज़्यादा कंट्रोल नेचर, कंट्रोलिंग नेचर है, या पॉजिटिव हो, या जिसको भी हम थोड़ा सा मतलब होता है ना इधर थोड़ा नेगेटिव वे में ले जाते हैं ना, स्ट्रेट फॉरवर्ड बात करना पसंद है, मुंह पे बोल देते हो, हाँ अच्छी बात है, बट हाँ कुछ लोगों को पसंद नहीं है यही सब चीज़ें, है ना। और यस सीधा मुंह पे बात बोल देना वो आपका नेचर है, या फिर आपका नेचर है कि हाँ चाहे किसी को हर्ट कर दे वो बात मैं बोलूँगी या बोलूँगा, वैसे ही पार्टनर आपको मिलने वाले हैं। आप इंट्यूटिव हो, वो पर्सन भी इंट्यूटिव होने वाले हैं। ओके, मुझे ये दिख रहा है। और यस क्लियर रहेंगे अपने माइंड में मुझे करना क्या है क्या नहीं करना है, ठीक है। ये पर्सन आप, आपके पर्सन के अंदर भी है और आपके अंदर भी ये चीज़ होने वाली है। एंड यस मुझे ऐसा दिख रहा है आप दोनों ही एयर साइन के हो सकते हो, जेमिनाई, लिब्रा, एक्वेरियस राशि, मतलब आपके सन, मून, राइजिंग और नॉर्थ नोड में ये राशियां ज़रूर आती होंगी। Means, uh, sun, uh, Gemini, Libra, Aquarius means 3 number की राशि, 7 नंबर की और ऑल्सो 11 नंबर वाली राशि। ओके, एंड यस आपकी शादी के चांसेस यहाँ पे बहुत सारे हैं और near future में यहाँ पे नए, मतलब ऐसा लग रहा है न्यू बिगनिंग्स आते हुए दिख रहे हैं आपकी ज़िंदगी में। आपको जजमेंट मिलने वाले, जो भी लोग शादी की वजह से स्ट्रेस में थे उनके लिए रिश्ता आता हुआ दिख रहा है कोई ना कोई। ओके, या रिश्ते आ रहे थे बहुत बट हाँ आपको पसंद नहीं आ रहा था, अब आपको पसंद आ जाने वाला है, चाहे पसंद आए ना आए बट शादी इसी पर्सन से होनी है। ओके, और यस मुझे ऐसा भी दिख रहा है जो भी लोग बहुत ज़्यादा चेकिंग कर रहे थे, बहुत चेक कर रहे थे कि मुझे घर लेना है अपने लिए, ये अच्छा है, ये अच्छा नहीं है, ये अच्छा है, ये अच्छा नहीं है, तो यहाँ पे आपको अपना घर भी मिलता हुआ दिख रहा है, ठीक है। आप अपना फाइंड आउट कर रहे थे कोई ड्रीम हाउस या बनाने की कोशिश में लगे हुए थे, तो यहाँ पे कंप्लीट होता हुआ दिख रहा है। कुछ लोग गाइस घर का लाइक होता है ना मुहूर्त, ठीक है, उसको भी अटेंड करने वाले हैं। या तो आप ही अपने घर का मुहूर्त करवा रहे हो या फिर आ, किसी के मुहूर्त को अटेंड कर रहे हो, ये फंक्शन को अटेंड कर रहे हो, ओके। एंड Marriage हो सकती है किसी की, उसको अटेंड करने जा रहे हो। आपके मदर फादर बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं आने वाले समय में, ओके। मम्मा पापा आपके मीन्स near future में वो आपके ऊपर पूरी अपनी निगाहें रखने वाले हैं। आप कर क्या रहे हो, कर क्या नहीं रहे हो, ये सब चीज़ें मुझे यहाँ पे दिख रही हैं। यहाँ पे क्या एनर्जीज आप लोग एक्सपेक्ट कर सकते हो। सबसे पहला कार्ड आया है मैजिशियन एंड द मिरर। सबसे पहली चीज़ तो मैं ये ये देख पा रही हूँ कि आप लोग अपनी लाइफ में मैनिफेस्टेशंस कर रहे हो और मुझे ऐसा लग रहा है आपको बस बैलेंस करने की ज़रूरत है अपने फायर और एयर एलिमेंट को, सॉरी वाटर और फायर एलिमेंट को, जिससे आपकी लाइफ में आपकी जो भी मैनिफेस्टेशंस है वो फुलफिल होंगी। अपने इमोशंस को कंट्रोल में रखना है आपको जस्ट, और ऑल्सो अपने फायर एनर्जीज मीन्स अपने फायर एलिमेंट मीन्स लाइक आप जैसे कह सकते हो अपनी एनर्जीज को कंट्रोल में रखना है, ठीक है। डोर टू स्पिरिट आपके लिए ओपन हो रहा है, यूनिवर्स आपके साथ है, स्पिरिट्स आपका साथ देते हुए यहाँ पे मुझे दिख रहे हैं। पीसफुल नेचर, पीस पीस आपकी लाइफ में आते हुए दिख रहे हैं। अगर आपको पीसफुल नेचर पसंद है, यस डेफिनेटली पीस आपकी लाइफ में आते हुए दिख रहे हैं। शांति भरा माहौल यहाँ पे मुझे दिख रहा है। हीलर ऑफ द एजेस की एनर्जीज हैं। सो ये शो कर रहा है कहीं ना कहीं आपकी हीलिंग होते हुए दिख रही है यहाँ पे, ओके। आप हील्ड हो रहे हो, आपका हार्ट चक्रा ओपन हो रहा है, आप बहुत ही ज़्यादा रिलैक्स फील करने वाले हो। आ, या तो ये आपकी मैनिफेस्टेशन पूरी फुलफिल होने के बाद ही यहाँ पे ये सब चीज़ें हो रही हैं, ओके। आपके near future में आपको कहा जा रहा है अपनी फीलिंग्स और इमोशंस, मैं फीलिंग्स और इमोशंस बोल तो रही हूँ, ये नॉर्मल वर्ड है, बट हाँ यहाँ पे ये चीज़ें बार बार आ रही हैं। अपने इमोशंस और फीलिंग्स को कंट्रोल में रखिए। मैंने यहाँ पे भी बोला आप उनको बैलेंस करोगे तो डेफिनेटली आपकी जो भी विश है वो पूरी हो जाएगी। शादी रिलेटेड, money रिलेटेड, बेबी से रिलेटेड, कोई भी रिलेटेड आपकी न्यूज़ है यहाँ पे वो फुलफिल हो जाएगी। आपका हार्ट चक्रा ओपन हो रहा है, आपका दिल के दरवाजे खुलने वाले हैं। कोई ना कोई, अगर आप सिंगल हो तो कोई ना कोई लव रिलेशनशिप में पार्टनर आते हुए दिख रहे हैं। मैंने बोला ही आपके फ्यूचर स्पाउस हो सकते हैं ये जो आ रहे हैं आपकी ज़िंदगी में, और यस जिसकी वजह से आपके इमोशंस और फीलिंग्स बाहर निकल कर आना चाहेंगे बहुत ज़्यादा। आपकी हार्ट चक्रा बहुत ही ज़्यादा लाइक होता है ना उछाल उछाले मारेगा, ठीक है, कि यस मुझे अपने एक्सप्रेस करनी है फीलिंग्स, मुझे बतानी है अपनी फीलिंग्स, क्या फील कर रहा हूँ मैं या कर रही हूँ मैं, ठीक है।
सो ये सब चीज़ें मुझे यहाँ पे दिख रही हैं। And yes, fifth chakra archangel Gabriel हैं। सो यस, अपना थ्रोट चक्रा ओपन करिए और बोल दीजिए जो भी आपके मन में है, ठीक है। सो ये चीज़ें यही बता रही है कि आपको बोलने के लिए बोला जा रहा है, ओके। जो भी आपके इमोशंस हैं उनको बताइए, आप क्या फील कर रहे हो, क्या उनके बारे में सोच रहे हो इस टाइम पे, ओके। सो ये सब चीज़ें मुझे यहाँ पे दिख रही हैं। एंड एंड में हम गाइडेंस ले लेंगे, उससे उसके बाद हम कुछ मैसेजेस मेरे हैंड रिटन कार्ड से देखेंगे, ठीक है। सो यस, यहाँ से क्या एनर्जीज हैं, क्या आपके लिए गाइडेंस है, क्या आप लोगों को गाइड करना चाहते हैं आपके angels, spirit guides, okay. So Mary Magdalene है, टीचर अवेकन्स की एनर्जीज हैं। So you have something important to share. So आपके पास कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन हो सकती है, इंपॉर्टेंट चीज़ें हो सकती है जो आप शेयर कर सकते हो दूसरों के साथ। एंड यस, फॉलो करिए अपनी इनर कॉल को, आपके लिए गाइडेंस है ये। अपने अंतर मन की आवाज़ को फॉलो करो, जो आपको बोला जा रहा है वो करते जाओ जस्ट, ओके। आपका अंतर मन ही आपका टीचर हो सकता है। Don't let anything stop you. So किसी भी सिचुएशन में किसी भी चीज़ को अपने आप को रोकने मत दो, कोई भी काम करने से रुको मत, ठीक है। अगर कोई कह रहा है अपने काम को करते रहो। अगर आपकी इनर कॉल आपको की गई है कि यस आप ये काम करिए, तो डेफिनेटली कोई भी रोकते वक्त वो काम रुकना नहीं चाहिए, okay. And Kuan Yin care and compassion की एनर्जी है। गाइस, पहले तो क्रिस्टल्स की सेल चल रही है, फिफ्टीन परसेंट लेस पे रेट पे आपको क्रिस्टल्स मिल रहे हैं, ठीक है। ब्रेसलेट रिंग पेंडेंट पंद्रह परसेंट सेल पे है। और यस, ये सेल थर्टीएथ ऑफ सितंबर तक ही चलने वाली है। सो डेफिनेटली आप बाय कर सकते हो तब तक आराम से डिसीजन लेके अपना। एंड मुझे अपना इश्यू बता दीजिए और यस आप, आपको अपना क्रिस्टल मिल जाएगा, ठीक है। और यस गाइस, आप रीडिंग को, अगर आपको पर्सनल रीडिंग लेनी है, आप मुझे इंस्टाग्राम पे ही डीएम कर लेना। इंस्टाग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, टाइम्स टाइम्स के जस्ट ऊपर, या फिर आप लोग ऊपर अबाउट सेक्शन से भी देख सकते हो, या फिर आप कमेंट सेक्शन में ही लिख सकते हो, okay comment. So Kuan Yin care and compassion. So आपकी लाइफ में कोई ऐसे पार्टनर आते हुए दिख रहे हैं जो बहुत केयरिंग हैं, बहुत कंपैशनेट एनर्जीज वाले हैं, या आप ही ऐसे बनने वाले हो, okay. Choose to be love, do what is right for everyone involved, offer a helping hand. So offer करो हेल्पिंग हैंड अगर किसी को आपकी ज़रूरत है हेल्प की। एंड यस, महाअवतार बाबा जी आए हैं तो ये तो शो कर रहे हैं कि आपकी सोल एक्सपैंड हो रही है, आपका सोचने समझने का नज़रिया बढ़ता हुआ दिख रहा है, चेंज हो रही है, ठीक है। And your consciousness is expanding, you understand the connection between all things. So आप कनेक्शंस बिठा पाओगे सभी चीज़ों में, ओके।
एंड होली एमेथिस्ट एंड डिवाइन अल्केमी की एनर्जीज हैं। Move beyond current challenges, currently जो आपकी लाइफ में चैलेंजेस हैं उससे मूव ऑन करिए, फोकस करिए जो भी आपके डिज़ायर्स हैं उनके ऊपर। एंड ऑडीन आए हैं, साइकिक इंसाइट की एनर्जीज हैं। आपका जो थर्ड आई चक्र है ना वो ओपन होता हुआ दिख रहा है। Okay, your third eye is open, see truth for what it is. So सच का साथ दो, सच बोलो, फॉलो करो अपनी इंट्यूशन को। ओके, सो यहाँ पे मैं अपने हैंडमेड कार्ड्स के थ्रू अब देखूंगी क्या होने वाला है आपके near future में, आप लोग क्या एक्सपेक्ट कर सकते हो, ठीक है। मदर हीलिंग, जो भी लोगों की ममा नहीं है या फिर मदर से आपकी बनती नहीं है, so mother healing is possible at this time guys. Okay, आपके मदर हीलिंग यहाँ पे होते हुए दिख रही हैं। यस, पॉजिटिव एनर्जीज ही आई हैं यहाँ पे। कुछ भी मुझे यहाँ पे ज़्यादातर नेगेटिव नहीं दिखा। ये है स्पिरिचुअल नंबर 786। सो इतने डॉलर्स, इतनी अमाउंट आपको रिसीव हो सकती है आने वाले समय में, अगर आपका कोई बिजनेस है, Career है। ओके, एंड न्यू हाउस मैंने बोला ही है, मुहूर्त हो दिख रहा है मुझे। ओके, सो यस, कुछ लोग न्यू हाउस परचेज करते हुए दिख रहे हैं यहाँ पे, न्यू हाउस की एनर्जीज हैं यहाँ पे। सोल ट्राइब, मैंने यहाँ पे ऐसा भी बोला है कि आपके पार्टनर आ रहे हैं गाइस, सोल ट्राइब ही आते हुए दिख रही है, उनकी फैमिली, वो खुद, ठीक है, सब लोग आ रहे हैं, तो सोल ट्राइब की एनर्जीज हैं। लॉ ऑफ अट्रैक्शन की एनर्जीज हैं। सो आपको यहाँ पे आ, कहा जा रहा है आप मैनिफेस्ट करिए, मैनिफेस्ट मैजिशियन की ही एनर्जीज आ चुके हैं यहाँ पे। एंड गाइज यहाँ पे ना अमाउंट्स आ रही हैं आपके लिए टेन थाउजेंड डॉलर। ओके, सो आपको ये मिल सकते हैं टेन थाउजेंड डॉलर्स, मीन्स अगर इंडियन रुपीस में लगाएं तो एक लाख, सॉरी दस लाख रुपए के आसपास है ना, यस दस लाख के आसपास, ठीक है। सो नौ लाख दस लाख के आसपास अमाउंट यहाँ पे आपको मिलने वाली है unexpectedly. So law of attraction की एनर्जीज हैं। सो यस, आपकी लाइफ में आपको कहा जा रहा है अगर आप एल ओ ए का यूज़ कर रहे हो, बहुत अच्छी बात है, आपकी लाइफ में वो बहुत हेल्पफुल दिखने वाले हैं, आने वाले समय में आपके लिए हेल्पफुल रहने वाला है। सो गवर्नमेंट जॉब जो भी लोग ट्राई कर रहे थे या ट्राई कर रहे हैं उनके लिए यहाँ पे आप एल ओ ए के थ्रू गवर्नमेंट जॉब को अट्रैक्ट करना चाहते हो तो यस आप कर सकते हो, बट अपनी तरफ से अपना हार्डवर्क भी करते रहो, ठीक है। एंड यस, आपकी लाइफ में यही सब चीज़ें near future में होने वाली हैं guys. So like this reading, subscribe to this channel, bell icon को दबा देना, ऑल पे सेट कर देना। पर्सनल रीडिंग के लिए आप मुझे इंस्टाग्राम पे डीएम कर सकते हो, इंस्टाग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, टाइम स्टैम्प्स के जस्ट ऊपर, या फिर आप लोग ऊपर अबाउट सेक्शन से भी देख सकते हो। ओके, सो अभी के लिए इतना ही। Har Har Mahadev, Radhe Radhe, God bless everyone, bye guys.
So hello everyone guys, Har Har Mahadev, Radhe Radhe. कैसे हो आप सभी लोग? सेकंड पाइल गाइस, जिनके भी डेट ऑफ बर्थ 1 6 18
Four, twenty two, fourteen, sixteen, twelve, ten, twenty four, twenty six, eight, twenty eight, thirty, thirty one या ट्वेंटी में से आती है। ओके, तो आपके लिए सेकेंड पाइल थी गाइस। तो यहाँ पे टेम्पल पाथ कार्ड है सबसे पहले। ओके, और उससे पहले गाइस अगर आप न्यू हो चैनल पे तो रीडिंग को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लो। पर्सनल रीडिंग के लिए आप मुझे इंस्टाग्राम पे डीएम कर सकते हो। ओके, सबसे पहले तो गाइस, अ, सेल के बारे में बता दूं तो क्रिस्टल्स के ऊपर सेल चल रही है, 15% लेस पे आपको क्रिस्टल ब्रेसलेट, पेंडेंट, रिंग देखने को मिलेंगे। ओके, सो थर्टीएथ ऑफ सितंबर तक ये सेल चलने वाली है। ओके, बाकी गाइस एनीवेज यहाँ पे आपका near future कैसा रहने वाला है, आपका आने वाला समय कैसा रहेगा, आज हम इस टॉपिक के ऊपर रीडिंग करेंगे। सबसे पहले तो गाइस टेम्पल पाथ की एनर्जीज हैं, ये शो करती है कहीं ना कहीं आपकी ज़िंदगी में यहाँ पे, अ, आने वाले समय में आप लोग बहुत स्पिरिचुअल होते हुए दिख रहे हो, बहुत धार्मिक प्लेसेस पे आप विजिट कर सकते हो आने वाले समय में। ठीक है, ऐसा लग रहा है मुझे कि यस आप आने वाले समय में ऐसी जगहों पे जाते हुए दिख रहे हो जो बहुत ही ज़्यादा, अ, मान्यता है जिनकी, ठीक है, बहुत मानते हैं लोग, पूजते हैं उन जगहों को। ठीक है, सो ऐसी चीज़ें यहाँ पे दिख रही हैं। एंड यस स्पेशल प्लेसेस यहाँ पे हो सकती हैं जहाँ भी आप अगर लव रिलेशनशिप में हो तो अपने पार्टनर से मिल भी सकते हो। सो ऐसी कुछ जगहें हो सकती हैं। ओके, एंड 12 नंबर आपके लिए इम्पॉर्टेंट हो सकता है, 3 number is also important for you. And yes यहाँ पे ये भी चीज़ें दिख रही हैं कि आप पॉजिटिविटी की तरफ बढ़ रहे हो, नेगेटिव थॉट्स, नेगेटिव चीज़ें आप अपने साथ छोड़ रहे हो, ठीक है, अपने से दूर। एंड यस पॉजिटिविटी बस आप अट्रैक्ट करने वाले हो यहाँ पे अपनी लाइफ में। सो ये चीज़ें भी मुझे यहाँ पे दिख रही हैं। एंड अब मैं टैरो के थ्रू देख लेती हूँ, उसके बाद और भी, अ, अलग डेक देखेंगे। ठीक है, सो यस आपका near future कैसा रहने वाला है, आपका आने वाला समय कैसा रहेगा guys. Okay, second pile. Okay, wow, so first pile guys, uh, sorry second pile guys, आप फर्स्ट पाइल में जाके देखो तो वहाँ पे सबसे पहला कार्ड कौन सा है, और इतनी शफलिंग के बाद भी अगर ये कार्ड आया है तो फर्स्ट पाइल ज़रूर देखना, वहाँ पे भी सेम यही कार्ड आया है फर्स्ट। ओके, तो फाइव ऑफ कप्स है, नाइट ऑफ स्वॉर्ड्स है यहाँ पे, नाइन ऑफ वॉन्ड्स कार्ड के एनर्जीज है यहाँ पे। Okay, seven of swords. Okay, आपके near future में क्या होने वाला है guys?
Knight of wands and last card क्या है आपके लिए? क्वीन ऑफ कप्स कार्ड की एनर्जीज है। बॉटम ऑफ डेक यहाँ पे टू ऑफ स्वॉर्ड्स है। मिडिल एनर्जीज क्या है यहाँ पे? Page of wands. Okay, so यहाँ पे जो मैं देख पा रही हूँ सेम मैसेज फर्स्ट पाइल वाला ही, तो आपकी लाइफ में ग्रो कर रहे हो आप, ग्रोथ आ रही है आपकी ज़िंदगी में, ओके, ग्रोथ यहाँ पे आपको देखने को मिलने वाली है। आप लोग, अ, अभी सीख रहे थे चीज़ों को बहुत, मतलब कुछ टाइम पहले आप सीख रहे थे चीज़ों को, अब आप अपनी लाइफ में उसको थोड़ा सा लागू करना स्टार्ट कर दोगे। So yes, knight of pentacles की एनर्जीज थोड़ी फास्ट एनर्जीज भी होती हैं। यहाँ पे दो नाइट्स बैठे हैं आपके पास गाइस, लव रिलेशनशिप में दो ऑप्शंस भी हो सकती हैं। यहाँ भी ऐसा दिख रहा है कहीं ना कहीं एक पर्सन तो बहुत ज़्यादा पैशनेट एनर्जी से भरा हुआ रहेगा, दूसरा पर्सन आपकी तरफ बहुत तेज़ी से आना चाहता है, ठीक है, उसको पता है कि कैसे, अ, आपकी तरफ आया जा रहा है, ठीक है। और यस, अ, आपकी लाइफ में कहीं ना कहीं आपको कई धोखे मिले हैं, लड़ाई झगड़े, fights and all that, confusion की एनर्जीज आपको मिली हैं रिलेशनशिप में। अब आने वाले समय में आप लोग फुल स्ट्रेंथ के साथ खड़े हुए, स्ट्रेंथ बना के खड़े हुए कि आपको कोई हर्ट ना करके चला जाए, आपका दिल दुखा के ना चला जाए या फिर गलत आरोप ना लगा दे। सो यहाँ पे ऐसी कुछ चीज़ें आपकी लाइफ में दिख रही हैं। एंड ऑल्सो आप कहीं ना कहीं अकेला फील तो कर रहे हो, अलोन फील कर रहे हो, बट हाँ आपके रिलेशनशिप अच्छा चल रहा है। मुझे रिलेशनशिप वाइज कोई इशू मुझे यहाँ पे नहीं दिख रहा है। हाँ, धोखा वगैरह की एनर्जीज दिख रही हैं, कहीं ना कहीं आपने दिया या उन्होंने दिया, कुछ ना कुछ यहाँ पे हो सकता है near future में। आ, लड़ाई झगड़ा हो सकता है गाइस, फाइट्स हो सकते हैं, कुछ कंफ्यूजन बनी रहेगी माइंड में, ये भी दिख रहा है मुझे आने वाले समय में। Okay, see this two of swords card की एनर्जी, उसके नीचे एस ऑफ स्वॉर्ड्स भी है गाइस। तो कहीं ना कहीं कंफ्यूजन है यहाँ पे अपनी चीज़ों को लेके, अपनी लाइफ को लेके कंफ्यूजन की एनर्जीज हो सकती हैं। बट हाँ, यहाँ पे ये भी एनर्जीज है कि आपका माइंड स्टेबल रहेगा, स्टेबिलिटी आपके माइंड में रहेगी। यहाँ पे नाइन ऑफ वॉन्ड्स कार्ड ये शो कर रहा है कहीं ना कहीं आपकी ज़िंदगी में स्ट्रेंथ बना के चलने का, आगे बढ़ने का, कोई अगर काम स्टार्ट कर लिया है उसको समाप्त करके ही बैठने का, ठीक है। सो ऐसी सब चीज़ें यहाँ पे दिख रही हैं मुझे। आप या तो बहुत इमोशनल, लविंग, केयरिंग एनर्जीज में आते हुए दिख रहे हो, या आपकी तरफ कोई लेडी आ रही है, ठीक है, लेडी लक आपकी तरफ आता हुआ दिख रहा है। लाइक यहाँ पे पीकॉक दिख रहा है मुझे गाइज, पीकॉक की एनर्जीज, ओके। सो वो यहाँ पे इम्पॉर्टेंट हो सकती है, I think किसी के लिए तो इम्पॉर्टेंट है पीकॉक। और यस, अगर आपको पता हो उसका एक फर मतलब खम्ब होता है जो वो भगवान कृष्ण के साथ अटैच हो जाता है, उनके अटायर में ही आता है वो, ठीक है, सिर पे कलगी की तरह रखते हैं वो। सो यस, आपके लिए भगवान कृष्ण भी इम्पॉर्टेंट हो सकते हैं, ओके। लॉर्ड कृष्णा यहाँ पे इम्पॉर्टेंट रोल प्ले कर रहे हैं आपकी लाइफ में। कुछ बड़ी ट्रांसफॉर्मेशंस आपको देखने को मिलने वाली हैं इस, ओके, आने वाले समय में नई चेंज आपको देखने को मिलने वाले हैं जो आपने एक्सपेक्ट नहीं किए थे, बट यस वो हो रहा है। और यस, कहीं ना कहीं रिसर्च गाइस चल रही है किसी के बारे में, किसी को स्टॉकिंग की एनर्जीज चल रही हैं या आपको कोई स्टॉक कर रहा है, या फिर ऐसा हो सकता है कि आपकी लव लाइफ में कहीं ना कहीं एक दूसरे को स्टॉक करना वो यहाँ पे चलता रहता है। ओके, सो ऐसा भी कुछ दिख रहा है कि यस आप स्टॉकिंग की एनर्जीज में आ रहे हो। एंड near future गाइस आपके लिए थोड़ा नॉर्मल सा ही दिख रहा है, ठीक है, जैसा चल रहा था वैसा ही दिख रहा है थोड़ा। बट हाँ, कुछ दो लोग आ रहे हैं, दो नाइट्स के एनर्जी से दो लोग हो सकते हैं जो आपकी तरफ आ रहे हैं घोड़े पे सवार हो गई। सो यस, एक पर्सन तो बहुत फास्ट आ जाएगा, एक पर्सन स्लो आएगा। ओके, यहाँ पे ये भी एनर्जीज हैं। सो क्या एनर्जीज हैं आपके लिए? So women holding a heart card की एनर्जीज है। कहीं ना कहीं गाइज आप अपने आप को फुल प्रोटेक्ट करके रखे हुए, अपने दिल को कोई तोड़ने, आपके दिल को कोई तोड़ नहीं सकता है, because आपने इतनी प्रोटेक्शन अपने हार्ट को प्रोवाइड करके रखी हुई है। ओके, और कहीं ना कहीं आपको कहा जा रहा है आपकी मैनिफेस्टेशंस यहाँ पे पूरी होंगी। मैजिशियन एंड द मिरर की एनर्जी है, मैनिफेस्ट कर रहे हो आप अपनी लाइफ में चीज़ों को। ओके, और यस उसके थ्रू वो मैनिफेस्ट हो रही है। एंड यस कहीं ना कहीं आपकी लाइफ में कप्स, प्राइजेस, ओके, यहाँ पे ये इंपॉर्टेंट रोल हो सकता है पास से ही। ओके, बट यस आपकी लाइफ में कहीं ना कहीं यहाँ पे guys water and fire mixture आपका दिख रहा है। Okay okay so guys financially भी आपको कोई भी इशू नहीं दिख रहा है। फाइनेंसेस आपके बहुत अच्छे रहेंगे, बहुत अच्छी अर्निंग आपकी दिख रही है through your clients, through your job, okay, through your business. बहुत अच्छी यहाँ पे एनर्जीज दिख रही हैं आपके लिए। आपकी मैनिफेस्टेशंस, आपकी हीलिंग होते हुए दिख रहे हैं गाइस, आपकी मैनिफेस्टेशन फुलफिल हो रही है एंड यस आपकी हीलिंग हो रही है यहाँ पे। आप बहुत रिलैक्सिंग एनर्जीज नेचर के आसपास जाते हुए दिख रहे हो मुझे। एंड कहीं ना कहीं आपके लिए डोर्स ओपन हैं, so of course walk through them guys. And आपको पिजन्स, क्रो आपको बहुत सारी ब्लेसिंग्स देंगे। ओके, एंड यहाँ पे ये भी दिख रहा है आपकी लाइफ में सीरियस पीकॉक मैंने बोला था गाइस, और पीकॉक यहाँ पे आपको दिख रहा है, ये पीकॉक है गाइस। ओके, सो पीकॉक की एनर्जीज मोस्ट इंपॉर्टेंट है आपके लिए। आई थिंक लॉर्ड कृष्णा यहाँ पे आपको मैसेजेस देना चाहते हैं। आप एक विजेता हो, आप एक विक्ट्री लवर, विक्ट्री पर्सन हो, ठीक है। सो यहाँ पे ये सब चीज़ें आपके लिए दिख रही हैं। एंड थर्टी फोर नंबर आपके लिए इम्पॉर्टेंट हो सकता है, या फिर आपके लिए eighty three, twenty eight, ten, eleven, two, nine, okay, ये नंबर्स आपके लिए इम्पॉर्टेंट हो सकते हैं। और yes, bottom of deck destiny guys, कुछ चीज़ें आपकी लाइफ में आप चाहे चाहो चाहे ना चाहो, वो होना डेस्टिन्ड है, वो तय है गाइस होना।
चाहे ये आपके बिजनेस रिलेटेड काम से हो या जॉब रिलेटेड, कि आपको आपके लिए यहाँ पे कोई सोच रहा है, ठीक है। और यस, यहाँ पे आपकी लाइफ में विक्ट्री होते हुए दिख रहा है, विक्ट्री का टाइम है यहाँ पे, ओके। एंड थर्टी फोर नंबर आपके लिए इम्पोर्टेंट हो सकता है, twenty eight number, forty four, ten, one, eight, fifty three या फिर फोर्टी टू या सिक्स नंबर आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है। Also twenty one, okay, three number is also important. So आपकी डेस्टिनी आई थिंक आप खुद क्रिएट कर सकते हो, आपके लिए ये भी एक डिसीजन हो सकता है, आप खुद ही अपनी डेस्टिनी क्रिएट कर सकते हो। सो यस, यहाँ पे मैं यही देख पा रही हूँ, ओके। सो यस, आपके लिए और क्या देख लेते हैं, गाइडेंस क्या है। सो लेडी पोर्शिया की एनर्जीज हैं, divine order. So yes, do what you feel is right. So आपको क्या सही लगता है गाइज वो करिए। आपके लिए इंपॉर्टेंट लेसन अनफोल्ड होता हुआ दिख रहा है यहाँ पे, and important lesson is unfolding for you and definitely यहाँ पे आपकी इंट्यूशन हाई होनी ही थी। सो, आपकी इंट्यूशन यहाँ पे हाई होते हुए दिख रही है गाइज। ओडिन की एनर्जीज आई हैं। Psychic insights, your third eye is open, see truth for what it is. Such guys ढूंढो, सच का साथ दो, यहाँ पे आपको यही बोला जा रहा है। फॉलो करो बस अपने इंट्यूशन को, जो आपको वो बोल रही है उसको सुनो, उस अपने अंतर मन से सुनो। ओम मंत्रा चैंट कर सकते हो गाइज आप अपने लिए, okay. Kuthumi, clock of wisdom, you already know the answer you seek. So guys आपको ऑलरेडी पता है आपके क्या क्वेश्चन हैं, ओके, उसका क्या आंसर है। ट्रस्ट करो व्हाट you know, विश्वास रखो जो भी आपके क्वेश्चंस का आंसर आप जानते हो उन सब चीज़ों के ऊपर विश्वास रखो एंड यस उसके साथ ही चलो अपनी लाइफ में आगे। And Paul the Venetian, so yes experience करने वाले हो गाइज आप अपनी लाइफ में ग्रेस की एनर्जीज को, के share your gifts with grace. So अपने गिफ्ट्स को ग्रेसफुली वे में आप प्रेजेंट कर सकते हो, ठीक है। Waves of inspiration and love are coming to you. So love आपकी तरफ आ रहा है, वेव्स ऑफ इंस्पिरेशन आपकी ज़िंदगी में आते हुए दिख रहे हैं, ठीक है। सो ये एनर्जीज हैं आपके लिए। एंड यहाँ पे आपका जो क्राउन चक्र है वो बहुत एक्टिवेट रहने वाला है। हार्ट चक्रा के ऊपर वाले चक्रा लाइक आपका क्राउन चक्रा, आपका थर्ड आई और आपका थ्रोट चक्रा यहाँ पे इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहा है, ओके। सो यस, आपके लिए लॉर्ड गणेश आए हैं, बॉटम ऑफ डेक भगवान गणेश की एनर्जीज है। सो आपको तो यही बोला जा रहा है, आपकी तरफ बहुत सारी अबंडेंस आ रही है, पैसा आ रहा है, money आ रही है, ठीक है। बस आपकी लाइफ में ऑब्स्टिकल्स जो भी थी, गलत लोग थे आपकी लाइफ में, वो रिमूव किए जा रहे हैं यूनिवर्स की तरफ से। यहाँ पे spiritual support and Connections are increasing. So आपकी लाइफ में स्पिरिचुअल सपोर्ट लोग बहुत ज़्यादा प्रोवाइड कर रहे हैं आपको। स्पिरिचुअली आप लोग बहुत ग्रो करने वाले हो अपनी ज़िंदगी में, ओके। एंड यस, ऐसे लोगों के साथ आपके कनेक्शंस भी बिठाएं, बिठाएंगे आप, ओके। सो यहाँ पे यही एनर्जीज हैं गाइस। बाकी मैं अपने हैंडमेड कार्ड्स के थ्रू देख लेती हूँ। उससे पहले गाइस रीडिंग को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन को दबा के ऑल पे सेट कर दो। पर्सनल रीडिंग के लिए आप मुझे इंस्टाग्राम पे डीएम कर सकते हो। इंस्टाग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, टाइम्स टाइम्स के जस्ट ऊपर, या फिर आप लोग ऊपर अबाउट सेक्शन से भी देख सकते हो, okay. So guys, next phase of your life आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाला है। आपका अगला समय, आने वाला समय, ठीक है, नेक्स्ट फेज आपका लाइफ का बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाला है, ओके। प्योर सोल गाइस, आप बहुत प्योर सोल हो या फिर आने वाले समय में बहुत प्योर सोल बनते हुए दिख रहे हो। एंड यस, वो मेडिटेशन सुन सकते हो कि यस बहुत प्योरली एनर्जीज जिसमें हो, बुद्धा बाउल या फिर और बहुत सारी चीज़ें, ओके। नो स्लेवरी गाइस, अगर आप किसी के अंडर काम कर रहे हो, थोड़े अंडर काम कर रहे थे, उससे आपको छुटकारा मिल रहा है, ओके। आप किसी के भी अंडर काम नहीं करने वाले हो या करने वाली हो, okay. So soul mate, wow, so आपके सोल मेट आपको मिल सकते हैं गाइस आने वाले समय में, सोल फैमिली आपको मिल सकती है। And guys thank you so much जिन्होंने भी पर्सनल रीडिंग बुक करवाई है, thank you, thank you, thank you everyone again again again, okay. So yes, यहाँ पे आपके लिए कहा जा रहा है कहीं ना कहीं, अ, कमिटमेंट आपको देखने को मिलने वाली है अपने रिलेशनशिप में। अगर इश्यूज थे रिलेशनशिप में इसी के रिगार्डिंग कि आपको कमिटमेंट नहीं दी जा रही, या फिर आपको जस्ट ऐसे ही बस अपनी लाइफ में, अ, मतलब होता है ना यूज़ कर रहा है कोई आपका, तो आपको कमिटमेंट नहीं दे रहा है। सो यस, आपको कहा जा रहा है आपकी कमिटमेंट टेस्ट हो रही है इस टाइम, दैट्स वाई आपको कमिटमेंट नहीं दिलवाई जा रही। बट हाँ, आपके लिए कमिटमेंट है, आपको कमिटमेंट ज़रूर मिलेगी फ्यूचर में, बिकॉज आपके सोलमेट यहाँ पे आपकी लाइफ में है आपके साथ। डू इट नाउ. थोड़ा सा आपको ये भी कहा जा रहा है कि अभी से करो, अभी करो ये काम, ठीक है, अभी करो ये चीज़। So yes, bottom of deck यहाँ पे आपके लिए वाइट लाइट की एनर्जीज हैं। सो आपकी ज़िंदगी में वाइट लाइट गाइज, वाइट रोशनी गाइस, आपको पता हो अगर आपको अपने इंट्यूशन के ऊपर फोकस बना के चलना है या फिर आपको इंट्यूटिव बनना है तो कह, आपको कहा जाता है सबसे पहला ही स्टेप ये होता है कि आप अपनी इंट्यूशन के ऊपर फोकस करो, वाइट लाइट को देखो कि वाइट लाइट कहाँ से आ रही है, उसको देख के आगे बढ़ो, ठीक है। और यस, लाइक वो पॉइंट है जो आपको उत्साहित कर सकता है आने वाले समय में, okay. So do it now guys, कोई स्लेवरी करने की ज़रूरत नहीं है, कमिटमेंट आपको देखने को मिलने वाली है आने वाले समय में। आप बहुत प्योर सोल हो, ओके, एंड ऑल्सो आप सोल मेट आपकी लाइफ में आते हुए दिख रहे हैं, ठीक है। सो एनीवेज गाइस, अ, अभी के लिए इतना ही। Har Har Mahadev, Radhe Radhe, God bless everyone, take care, bye guys.